Hey guys, welcome back. आज बात करते हैं दुनिया की सबसे अच्छी फीलिंग की। जी हाँ, मातृत्व की। मातृत्व से अच्छी कोई भी फीलिंग दुनिया में नहीं है और इस मातृत्व की फीलिंग को इंग्लिश में बोलते हैं motherhood. क्या बोलते हैं? motherhood. ओके गाइस, अब बारी आती है जन्म देने की। तो जन्म देने के हिसाब से दुनिया में जो जीव जंतु हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो सीधा बच्चों को जन्म देते हैं, कुछ ऐसे जानवर होते हैं जो अंडे देते हैं और उनसे बच्चे निकलते हैं। लेकिन एक और क्वालिटी होती है एनिमल्स की, जो कि आपको मैं वीडियो के अंत में जरूर बताऊंगा, तो वीडियो प्लीज अंत तक देखें। तो पहली क्वालिटी हमारी है यहाँ पर अंडे देने वाले जानवरों की, उनको इंग्लिश में बोलते हैं ओविपरस। क्या बोलते हैं? ओविपरस। हिंदी में इनको बोलते हैं अंडज। क्या बोलते हैं? अंडज। ये सीधे अंडे देते हैं और उन्हीं में से बच्चे निकलते हैं। हमारी जो नेक्स्ट कैटेगरी है उसको बोलते हैं वाइविपरस। वाइविपरस वो एनिमल्स होते हैं जो सीधा बच्चों को जन्म देते हैं, अपने बेबीज को जन्म देते हैं, अंडे नहीं देते हैं। अब हमारी जो तीसरी क्वालिटी आती है that is known as ovoviviparous. Ovoviviparous इस कैटेगरी की मीनिंग देखते हैं। Animals producing young by means of eggs which are hatched within the body of the parent as in some snakes. मतलब कि कुछ सांपों में ऐसा होता है कि जो उनके अंडे होते हैं उनकी बॉडी के अंदर ही हैच हो जाते हैं और वो सीधा बच्चों को जन्म देते हैं। तो आप कह सकते हैं अंडे भी देते हैं और बच्चों को भी जन्म देते हैं, तो इस कैटेगरी को बोलते हैं ओवो वाइविपरस। ओके गाइज, वीडियो अच्छा लगा तो please do like, share and subscribe. Thanks for watching.